अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel our home foods. तो आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे आलू, लेकिन अंडे आलू हम आज बहुत ही इजी मेथड से बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज थी जिनको कट कर लिया था, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और दो छोटे छोटे टमाटर थे जिसको मैंने बीच में से कट कर लिया है, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी और इसको एक फ़ाइन पेस्ट इसका तैयार कर लेंगे। तो ये रेसिपी बहुत झटपट बन जाती है और बहुत ही टेस्टी भी होती है। तो यहाँ पर इसका मैंने पेस्ट, एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लिया है। तो साथ ही मैंने यहाँ पे अंडे और आलू को बॉईल कर लिया है। अंडे में मैंने बीच में कट लगा दिया है। जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये उछट के नहीं आते हैं, जैसे फटने नहीं लगते हैं। तो इस तरह से इसके अंदर तक मसाला पहुँच जाता है। तो आप भी इसको कट कर लें। तो एक वेसल में मैंने ऑयल ले लिया है। यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं। मैंने दो चम्मच लिया है चाय का। तो अब मैं यहाँ पर अंडों को इसके अंदर फ्राई करूँगी। इसके साथ ही अंडों के ऊपर मैं डालूँगी आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब इसी ऑयल के अंदर हम डालेंगे यहाँ पर आधा चुटकी सॉरी आधा चम्मच के करीब हमने यहाँ हींग ली है और ज़ीरा लिया है। तो हीरे, हींग और ज़ीरे को हम यहाँ पर मिक्स कर देंगे। अब हम यहाँ पर ये प्याज का पेस्ट डाल देंगे और इसको फ्राई करेंगे। अच्छे से फ्राई करेंगे इसको तब जब तक कि ऑयल सरफेस पे नहीं आ जाता। इसको बहुत अच्छे से भूनना है, इसका कच्चापन निकालना है। मसाले को हम जितने अच्छे तरीक़ा से भूनते हैं उतने ही उसका जो स्मेल होता है वो निकल जाता है। तो यहाँ पर अब हमने ऐड किया है एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। तो इसको मिक्स करेंगे और अच्छे से एक मिनट और हाई फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। अगर आप अंडे की, अंडे से रिलेटेड और रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को जाके विज़िट कीजिए। तो यहाँ पर मैंने मसालों में लिया है एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और नमक टेस्ट के हिसाब से। ये हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको भून लेंगे अच्छे से। तो ये अच्छी तरह से भुन रहा है। अब हम इसके अंदर डालेंगे करी पत्ता। तो करी पत्ता यहाँ पर मेरे पास फ्रोज़न है, मैं इसको स्टोर करके रखती हूँ। इंशाल्लाह जल्दी इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इसको हम ले लेंगे और तीन से चार पत्ती को हम बारीक कट कर लेंगे और उसको हम इस मसाले में ऐड कर देंगे। हमें यहाँ पर इसका तड़का नहीं लगाना है, बल्कि इसको कट करके डालना है। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल कर आता है। तो इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ऑयल सरफेस पर आ गया है।
तो बस यहीं पर हम ऐड करेंगे जो हमारे आलू हैं उनको ऐड कर देंगे। उससे पहले हम यह डालेंगे एक कप भर के पानी। आपको जितना शोरबा रखना है, जितना थिकनेस चाहिए इसकी, उतनी उसके अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अंडों और आलू को डाल दिया है और दो से तीन मिनट के लिए हम इसको हाई फ्लेम पर बॉईल आने देंगे। साथ ही यहाँ पर मैंने ये लिया है जो अनियन होता है उसके ऊपर जो ये ग्रीन ग्रीन हो जाता है तो ये स्टेम्स जो हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पे बॉईल आ चुका है, अब हम इसको बंद कर देंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम रेडी है। ऊपर से हम ये अनियन की जो रिंग्स हैं वो डालेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। दुआओं में याद रखिए, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।